ही खार्थी लोगत प्रधान मुंटीर परिक्षा पे चर्शा अनुस्थान सीबी एसे ड्वादोक सेनीर परिक्षा बातिल होगार पीसोते ही खार्थी आर ओभी भापकर खोईते प्रधान मुंटीर वीडियो कंफरेंस ओट मौत भी निमाय कोड़े इस बार्था लपोटे ओखो मोर नौल बारी मृदोस मिता देका अरु गौहां तीर वीडिखा सोद होगी है मौत भी निमाय कोड़े प्रधान मुंटीर खोईते नमस्कार से वीडिश वादी गौहार्थी रॉयल लोबल स्कूल से गौहार्थी से हैं आपने जैसी स्टाइट किया था अपने अपना एक्जाम वारियर्स के बारे में आपने बताया था तो मैं बस एक चीज़ कहना चाहँगी इधर सभी से कि मैं दस्वी कख्षा में थी जब मेरी दस्वी के परिक्षा ओने वाली थी और मैं ट्रावल कर रही थी करकते से यहां आ रही थी और एइपोर्ट में मेरे को आपकी बुक दिखी सो मैंने तुरंटी उसे खरीद लिया था और मेरे दस्वी की परिक्षा होने वाली थी मेरे खुद का एक्सपीरिंस था सब मैंने एक महिने तक रोज उस बुक को पढ़ा था आपने बुक के शुरुवात इसी चीज से कही थी कि एक्जाम को त्योहार की तरह मनाओ तो सर त्योहार के लिए डढने के क्या आवशकत है मतलब त्योहार के लिए तो हम तयारी करते हैं कि वो सकसेस्फुल हो और आपने सबसे बड़ा मंतर जो योगा का दिया था आखर में आपने जो योगा के मंतर से एंड की थी सो सर ये दो चीजे जो थे वो मन में लगातार थी कि माना वरिस्थिती अच्छी नहीं थी सब कुछ सा बट ये जो भावना से हमने एक्जाम की जो प्रिपरेशन की मैंने बारवी में जिस तरीके से की सर आपकी को धन्यवाद आप उस भूख के लिए कि बिल्कुल भी मेरे सवाल का जबाब रह गया और एक नौजवान लगाता हाल उपर कर रहे हैं उनको मुखनी में रहा है मेरा नाम नंदन हेग्डे सर नंदन हेग्डे सर नंदन हेग्डे करनाटक से हैं सर, मैंने सोचा यह परिक्षा मेरा जिंदगी का अंतिम परिक्षा नहीं हें सर, आगे तो बहुत परिक्षा आने वाला है सर अब हमारा आरोग्य को बचा के रखना है और आगे आने वाला परिक्षा वो सामना करना है अच्छा अबीच एक्जाम से द्जी हो गए तब मन में क्या आइक पियल देखने में टाइम करना